हेलो दोस्तों स्वागत थापका Photoshop Training Series के अंदर जिसमें हम सीख रहे हैं कैसे हम Photoshop को यूज कर सकते हैं इस वीडियो में हम बात करेंगे Text Tool के उपर कि कैसे इसे हम यूज करते हैं तो बने रही है मेरे साथ तकिम आपको उस सिखास को हेलो एन वल्कम टू मीडियालंस डाट कॉम और दोस्तों स्वागत थापका इस Photoshop Training Series में इस वीडियो में जैसे कि मैंने आपको बता है चुका हूँ हम बात करेंगे Text Tool के उपर तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं एक new document क्रीट करूँगा इसका नाम देता हूँ वाइटी और इसके जो width और height है 1200-720 pixels और मैं क्लिक करूँगा okay के उपर तो जैसे कि पहले मैं इस layer को unlock कर लेता हूँ अब बात करते हैं Text Tool की तो अगर आप जाएं यहाँ पर Toolbars में देखे तो यह आपका Text Tool है यहाँ पर T लिखा हुआ है आप Keyboard shortcut T भी प्रेस कर सकते हैं इसके लिए तो जैसे ही आप T प्रेस करेंगे आप इसको access कर सकते हैं यह इस तरह से एक आई के निशान में चेंज हो जाता है अब ही बात करते हैं क्या कि लिए है क्या तो टेक्स टूल जैसे कि इसका नाम है यह अपने document में आपको text add करने में मतद करता है कि आप इसमें text भाला कैसे add करेंगे तो कैसे आपको text add करना है आप simply एक बर click देखेंगे यहां पर text add होना start हो जाता है अब अभी आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा क्यों क्योंकि जो text है उसका color भी white है और background भी white है तो वह color अखिर अब change कैसे करेंगे तो यहां पर दीख सकते हैं उपर option bar में आपके पास option है तो मैं इसका color जैसे इस तरह से change करता ह अब मैं यहां पर type करता हूँ I am text ठीक है अब इसके बाद आपके पास यहां पर दो option है आप यहां तो इसे cancel कर सकते हैं अगर आपने गलती से इसे select किया था tool को या फिर आप इसे check कर सकते हैं जब आप इसे check करेंगे तो देखेंगे यहां पर आपकी एक layer बनी है उसका ना पर हैं आप दूबारे जाएंगे अपने text tool पर इस पर click करेंगे तो आप edit mode में आ जाते हैं यहां पर इसे select कर सकते हैं इस तरह से आप इसको जैसे normal जो editing होती है I am a black text इस तरह से आप edit कर सकते है capital small जैसे विचा है आपको इनका color change कर रहा है तो आप इसे इस तरह से select करेंग और फिर इनका color change करेंगे तो आप देख सकते हैं आप यहां पर एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जैसे अगर आप select करें बिना अगर इस तरह से color change करेंगे तो color change नहीं होगा बलकि होगा क्या कि बाकी का जो आने वाला text है उसका color ऐसा आएगा बट आपको अगर पुरान आने वाल ऐका color change करना है तो आपको पहले उससे इस तरह से select करना पड़ेगा तो आप जैसे इससे select का से color देख सकते हैं और इसका आपको color change करना है आपको सभी का color change करना है आप control A दबा के पूरी को select कर सकते है आप देखिए een question mark का रहा है क्यों क्योंकि different, different color है फिर आप इ सब को कोई भी एक कलर दे सकते हैं जैसे मैं इस तरह का एक कलर देता हूं ठीक है और रोकी प्रेस करेंगे इसी तरह से अगर आप को इस टेक्स्ट को मूव कराना है तो आप मूव टूल पर जाके इस तरह से मूव करा सकते हैं और आप देखेंगे कि जब आप अपने प्लस यह पूरा टेक्स्ट जो है आपका सेलेक्ट कर लेता है तो आप यहाँ से इडिट कर सकते हैं जैसे मैं यहाँ पर जाऊँ मैं Taoip डवल क्लिक और मेरा टेक्स सेलेक्ट कर लेगा फिर मैं है यहाँ लिख सकता हूं यहाँ पर कुछ भी लिख सकता हूं और फिर मैं OK प्रेस करूँगा इसे मैं इस तरह से फिर सीधे है मतलब मुझे जोरी नहीं उस text tool पर जाने की इसके लावा कुछ और options के बारे में बात करते हैं तो इसे मैं select करता हूँ यहाँ पर आपके पास option है जैसे उपर देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास सबसे पहला है font change करने का option है तो आपके पास काफी सारे fonts है पहले से तो जब आप photoshop इन्स्टॉल करते हैं तो भी आपके पास काफी सारे fonts होते हैं इसके लाव आप चाहे कि तो अलग से font छो है वो भी download कर सकते है इसके अलावा और option भी है यहाँ पे खैर उनके बारें बात कर लेते हैं जैसे यहाँ पे आपके पास font size है और देखेंगे कि जैसे color change करने के same ही आपको पहले इन सबको select करना होता है फिर इनका size change करना होता है अब आप यहाँ से बोलेंगे कि मेरे पास 72 pixels इससे ज्यादा का तो option नहीं है तो इससे बढ़ा मैं आँखें कैसे करूँ तो आप क्या है अगर इस T पे अपना mouse लेके जाएंगे तो देखेंगे कैरो आता है इधर उदर sign का आप उससे इधर उदर scrub करके इसका size और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं तो यह काफी अच्छा तरीका है अगर आपको ज्यादा text बढ़ाना हो तो आप चेक करेंगे और फिर इसे move tool के help से इधर move करा सकते हैं इसके अलावा और additional text से related option के लिए आप जा सकते हैं windows और click करेंगे आप यहाँ पे characters के उपर तो character पर click करेंगे तो आपके यहाँ पर एक window आ जाएगी यह side में एक panel आ जाता है यह character panel है इस पर click करेंगे तो आपके पास यहाँ पर option होते है text related तो आप यहाँ से size वगयरा सबको change कर सकते हैं और स्रिफ आपका वो layer select करी होनी चाहिए जैसे अगर आप किसी और layer पर है तो आप इसे change करेंगे तो फरक नहीं पड़ेगा आपका वो layer select करनी है और फिर आप इसका size वगयरा सबको change कर सकते हैं आप इसके पूरे का color जैसे change करना चाहें वो आप यहाँ से कर सकते हैं आप इसका font अगर change करना चाहें तो वो अभी आप कर सकते हैं कुछ इस तरह से और यहाँ पर कुछ है और option है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं जैसे कि line height और width height पगेरा के बारे में तो इसके लिए मुझे सबसे पहले कुछ extra line लिखनी होंगी तो मैं जैसे यहाँ पर जाके अच्छा font select कर लेता हूं और by the way आप यहाँ पर type कर सकते हैं जैसे आप अगर आपको font का नाम पता है तो और आपको dummy text paste करना हो तो आप जा सकते हैं type and click करते हैं paste Lerom Epsom तो यह dummy text होता है यह जारतरे designers वगरा use करते हैं और मैं इसे paste करता हूं आप देखेंगे यहाँ पर य क्यों हो रहा है तो यह हो रहा है line height के वज़े से यह आप देखेंगे यहाँ पर आपका option है यह second वाला यह line height होती है इसे मैं अगर auto करूँ इसका मतलब है कि एक paragraph से दूसरे paragraph में जब जाते हैं जैसे जब मैंने enter प्रेस करा तो इसकी distance है यह कि तरह होता है तो यह आप यहा है तो इसे 8, 10, 15, 20 या जितना भी देना चाहिए उतना दे सकते हैं और जैसे आपको इससे बाहर जाना है तो आप यहाँ पर mouse लेकर जाके इसे और बढ़ा सकते हैं तो अगर आपको paragraph के पीछ का distance अगर change करना हो तो आप यहां से वह कर सकते हैं इसके अलावा दूसरा आपक create करना चाहिए तो आप यहां से कर सकते हैं by default की 0 होता है आपका इसके अलावा जो दूसरी चीज आपके काम आएगी वो है यह text की height और text की width यानि अकेले L की height and width अगरा आपको change करनी हो जैसे इस तरह से यह हर एक text जो है आपका ज्यादा पहले से लंबा हो चुका है और 100% default होती है यह इसी तरह से हर एक text की width है जैसे मैं 150 कर दूँ तो यह हर एक text जो है जो ज्यादा चोड़ा हो जाता है तो यह कुछ customization है जो आप कर सकते हैं और इसके लावा यह मैं आपको important वाले बता रहा हूं इसके लावा आपकी हर एक font family में कुछ एक font set होते हैं जैसे मेरे प आपके पास कुछ option है जिसे board का extra board कर देता है यह इसके लावा आपके पास है italic option तो यह है editing मैं टेक्स आपने सीखे होंगे word वगेरा में इसके लावा आपके पास all caps option भी है सारे जो letter है capital हो जाएंगे फिर आपके पास में यह option है इसे small caps बोलते हैं इस पर आप click करेंगे त बड़ा होता है फिर थोड़ा चोटे चोटे होते जाते हैं जो आपने capital में लिखेते हैं वह बड़े capital है फिर चोटे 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 है तो आप देख सकते हैं फिर आपके super script और subscribe तो इसको समझाओं तो जैसे मैं जाता हूँ text mode में सबको select करूँँगा Ctrl A और यहां पे जैस तो इसके लिए हम इस button पे click करेंगे यह आपका super script में चला जाता है इसी तरह से मैं click करूँगा तो यह इस तरह से इसमें चला जाता है और enter प्रेस करूँगा तो यह आपका हुआ super script इसी तरह से अगर आपको subscribe में लिखना हूँ तो जैसे हमें पता है log e base पे e की value या मैं इ देख सकते हैं यह उस तरह से subscribe में आ जाता है तो इस तरह से हम text tool को use कर सकते हैं इसके अलावा एक और चीज़ मैं आपको text tool के बारे मैं बता दूँ कि जैसे आप text tool पे जाके जड़तर यह हम web design करते हैं या फिर किसी तरह को graphic design होता है तब यह काम में आता है जैसे मान लीज text tool में आपकी पास option होता है आप इस तरह से draw कर सकते हैं हमार की selection tool की तरह होगा क्या कि आप जैसे आप कुछ भी इसमें type करेंगे ठीक है मैं कुछ भी type करता जाओं तो जैसे ही इसके end में जाओंगा यह अपने आप नीचे आ जाता है और आपका जो text है इस defined area से बाहर नहीं जाएगा अब इसका दूसरा फाइदा में यह है कि जैसे अगर आपने बीच में enter की नहीं दबाई तो आप इससे अगर बढ़ाएंगे तो यह automatic word ले लेगा तो यह काफी इसका फाइदा है अगर आपको text area बढ़ाना हो तो mileage जैसे आप कोई book design कर रहे है तो जैसे उसका cover य इसको जैसे आपको किसी warp वगरा करने है text effects तो वो transform के अंदर होते हैं वो मैं आपको अलग से बताऊंगा यह basic video था कि कैसे हम text को use करते हैं तो simply आपको text tool से जाके press करना है और आप यहाँ पे कोई भी text जो है वो type कर सकते हैं इस तरह से और जो मैंने आपको यह बता है इसार I am text इसका जैसे मैं color change करना चाहूँ वह भी मैं कर सकता हूँ थोड़ा light और इस वाले का मैं different color change कर दूँ जैसे और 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 जैसे हम कोई भी और चाहेता है इसका type भी change कर सकते हैं जैसे मैं bold कर दूँ इस तरह से तो जैसे हम कोई logo बनाए है तो यह कुछ simple type के होते हैं आप इने भी उस कर सकते हैं इसे मैं जैसे bold कर दूँ इसका मैं color change कर दूँ और यह शुरू वाले माई को भी थोड़ा यह तो इसे हम light करते हैं देखते हैं जो best लगें बट नहीं इस तरह से और इसका color हम और मैं भी इनको आपस में switch करा लगते हैं इसको हमारे को ऐसे और logo को semi bold इस तरह से तो आप यह नॉर्मल जो text type के logos है वो इस तरह से create कर सकते हैं और बाकी के सारे option यह हैं इसको आपको लाने के लिए आप यहां पे जाएंगे windows and then character पर click करेंगे characters यहां पर आ जाएगा तो इस तरह से हम इने यूज कर सकते हैं मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आई होंगी इसी तरह के और वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले और advanced tutorials के लिए और जादा जानकरी के लिए आप मेरे website यानि medialearns.com पर भी जा सकते हैं तो इसी के साथ मैं आपसे मिलता हूँ मेरे अगले वीडियो में so thank you for watching this video I am Devundar Singh and I will see you next time Thank you आप